माननीय प्रधानमंत्री जी, मैं Bihar के पावन धरती से धरती से मैं आपको प्रणाम करता हूँ। मेरा नाम Ripu Singh हुआ।
कहाँ कहाँ से हैं आप?
माननीय जी,
कहाँ से हैं
मैं मोतिहारी जिला से हूँ।
बताइए।
मेरा प्रश्न यह है कि सरकार की कल्याणकारी योजनाओं को विकसित विकसित काम से जुड़े काम को को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास कैसे पहुँचाया जा सकता है?
बैठिए, मैं बताता हूं। कुछ बातें तो मेरी अभी मैं बता रहा था तब निकली थी। देखिए, ये काम हमारे कार्यकर्ता बेहतरीन तरीके से करते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी हमें इसमें और अधिक ध्यान देने की जरूरत है। हमारा लक्ष्य सिर्फ किसी एक योजना का लाभ देना भर नहीं है, बल्कि हमारा लक्ष्य सैचुरेशन का है, शत प्रतिशत कवरेज का है। हर सुविधा का लाभ जिसका वो हकदार है उनको शत प्रतिशत हमें पहुंचाना है। जैसे गांव में बहुत से लोगों को पीएम आवास योजना से अपना घर मिला होगा, ये अपना घर उनको मिला है, तो अब जब घर मिल गया है तो ये देखना कि जो लोग इन घरों में रहते हैं उन्हें मुद्रा योजना का भी लाभ मिल सकता है क्या? क्या वो अपना कोई व्यापार धंधा करना चाहते हैं, अगर कोई दुकान खोलना चाहते हैं, कोई कारोबार करना चाहते हैं, क्या उनको जाकर के योजना की बात बता सकते हैं? घर मिल गया है तो उसका विश्वास बन गया है, घर उसकी मालिका है तो बैंक से पैसा मिल सकता है, और बैंक में जाएगा, आप उसकी मदद करेंगे तो उसको जो भी मदद मिलेगी वो अपना कोई कारोबार शुरू करेगा। अगर उससे पूछिए, भाई आपको आयुष्मान कार्ड मिला है क्या? गरीब परिवार को पांच लाख रुपए तक की बीमारी के समय मदद modi जी के यहां से आती है, ये बता करके उसको कार्ड दिखाइए और उसको बताइए देखिए अपने गांव के फलाने को ये लाभ मिला है, ढिकने को मिला है, पड़ोस वाले गांव को उसको मिला है, तो उसका विश्वास बढ़ेगा। वो पहले बीमारी छिपाता था, छिपाएगा नहीं। ये सारे काम, ये सारी चीजें देखने का काम भाजपा के बूथ कार्यकर्ता, एक दायित्व समझकर अगर उसको करता है तो मैं समझता हूं कि सरकार की योजनाओं का सही लोगों को सही समय पे पूरा लाभ मिल सकता है। हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमको गरीब को मुसीबत से मुक्त करना है। आप गांव के लोगों को सरकार की योजना के बारे में जानकारी देने के लिए सोशल मीडिया पर अपने गांव का, बूथ का ग्रुप बना सकते हैं। आप NM App पर अनेक योजनाओं की जानकारी उनको दे सकते हैं। आपको देखना चाहिए आपके बूथ के लोग आपके एमपी के साथ सोशल मीडिया में जुड़े हैं, आपके एमएलए के साथ जुड़े हैं, आपके राष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके साथ जुड़े हैं, NM App के साथ जुड़े हैं। इनको आपने जोड़ना चाहिए, इनको सिखाना चाहिए, इससे उनको सभी योजनाओं का पता चलेगा। और ये सारी बातें उनकी स्थानीय भाषा में होती है, अंग्रेजी जानने की जरूरत नहीं पड़ती है। जिस भाषा में लोग समझते हैं उस भाषा में आप जानकारी उनको पहुंचा सकते हैं। जब लोग मिले तो आप बताइए कि उस पर चर्चा कीजिए, उनसे बातें कीजिए। साथियों, एक चीज और मैं BJP के हर कार्यकर्ताओं को कहना चाहता हूं, जब हम अपनी एक बात को तुलनात्मक तरीके से कहते हैं तो सामान्य मानवी को ज्यादा समझ आता है और इसके लिए हमें अध्ययन करना चाहिए। हमने अपने मोबाइल में लिख करके रखना चाहिए, अपनी डायरी में लिख करके रखना है। जब हम गैस कनेक्शन की बात करते हैं तो याद दिलाते हैं कि पहले इसी के लिए गैस कनेक्शन के लिए कहां-कहां चक्कर काटना पड़ता था, किसकी सिफारिश लानी पड़ती थी, कितना भ्रष्टाचार करना पड़ता था। ये modi जी आए तब से सारा गया और आपको पहुंच रहा है। जब ये याद कराओगे ना तब उनको अपना काम की कीमत समझ में आएगी और इसका फर्क पड़ता है। आज देखिए, उज्ज्वला योजना की वजह से गैस कनेक्शन मिलना कितना आसान हो गया है, उनको कितना लाभ हो गया है। तो हम जब कोई भी बात तुलना के साथ समझाते हैं तो वो लोगों को ज्यादा याद रहता है। आप देख रहे हैं कि आज हर घर जल योजना के तहत कितना बड़ा काम हो रहा है। नल से जल 2019 के बाद जब से ये योजना शुरू हुई है तब से 9 करोड़, ये याद रखना चाहिए आपने, 9 करोड़ नए घरों में नल से जल पहुंचने लगा है।
मुझे Madhya Pradesh के ही लोग बताते हैं कि यहाँ ऐसे गांव में लोग अपनी बेटियों को शादी नहीं करते थे क्योंकि पानी की समस्याएं थी। आज हमने उन समस्याओं का समाधान किया है। आज जब गांव में नल से जल पहुंचने लगा है तो वहां जो बच्चे कंवारे रह जाते थे ना, उनकी शादी होने लगी है। इसलिए जब हम पुरानी परिस्थितियों से तुलना करके अपनी बात करते हैं तो इसका एक बहुत बड़ा अलग ही प्रभाव पड़ता है।